नमस्कार दोस्तों, आप हैं अपने ही गुड लिविंग चैनल पे और भाई चलते हैं garden में और करते हैं एक ऐसे प्लांट के बारे में डिस्कस जो कि हमेशा रहने वाला पौधा है और बिल्कुल hanging basket के लिए बहुत परफेक्ट है वो। और बहुत सारे कमेंट आ रहे थे कि मैम किसी hanging basket के प्लांट के बारे में बताओ। तो वही शुरुआत करते हैं इस सुंदर से फूल से, मॉर्निंग ग्लोरी के, जो कि garden में नया नया खिला है। और और भी बहुत सारी बेलें देखो आप यहाँ लगी हुई हैं, लेकिन पहला फूल जो है मॉर्निंग ग्लोरी का आज खिला है वो। और भी बहुत सारी देखो ये बेलें तैयार हो रही हैं, इन पर भी अभी फ्लावरिंग होगी। तो जो सबसे पहला फूल खिला है मॉर्निंग ग्लोरी का वो मैंने आपको दिखा दिया। और जो ये मैंने कटिंग्स लगाई थी इसमें ऐसे ही, तो वो भी चल सी पड़ी हैं। तो ये है भाई फूल, इसका स्वागत करते हैं। ये इस सीजन का पहला फूल है। और चलते हैं garden में और करते हैं किसी अच्छे से पौधे के बारे में डिस्कस जो कि सबसे बढ़िया है hanging basket के लिए। और दोस्तों hanging basket लगा के घर की डेकोरेशन तो देखो होती होती है, लेकिन उसके साथ मतलब जब लटकते हुए प्लांट आप देखते हो ना तो बहुत अच्छा लगता है। एक तो देखो रखे हुए होते हैं, एक इस तरह से हैंग करते हैं ना, वो नीचे की तरफ प्लांट लटकते हैं तो उनकी खूबसूरती और भी ज्यादा होती है। तो इस पे एस्पेरेगस पे हो गया, बेबी सनरोज पे, कैलेनकोई पे, आ, मतलब जो भी हैंग करने वाले ये plants हैं इनके बारे में मैंने डिस्कस किया हुआ है। लेकिन दोस्तों जब मैं इस क्यारी की गुड़ाई कर रही थी तो मुझे एक छोटा सा यहाँ प्लांट दिखाई दिया था, तब मुझे लग रहा था कि ये Turtle वाइन है, मैंने नहीं उगाई है, शायद किसी पंछी ने जब ये घोंसला बना रहे होंगे या इस टाइम इनका सीजन चल रहा है ना घोंसले बनाने का, तो शायद उसने कोई ब्रांच तोड़ के यहाँ गिरा दी हो और ये मट्टी वैसे ही गुड़ाई वाली थी तो यहाँ पे ये बेल उग गई है। बेल नहीं सॉरी, हैंगिंग वाले plants हैं ये, हैंग होते हैं ये, क्रीपर ये समझ लो इस, इसको एक तरह से आ, मतलब क्रीपर की तरह बढ़ते हैं ये। तो ये है भाई Turtle वाइन। और Turtle वाइन इसको इसलिए बोलते हैं क्योंकि बसंत के मौसम में एकदम से ये <laughs> हरी भरी हो जाती है और फिर सारा सीजन हरी भरी रहेगी। और विंटर में भी पता नहीं कहाँ गायब हो जाती है, बिल्कुल इसका नामो निशान सा मिट जाता है। और जैसे ही बसंत का मौसम आता है फिर से दोबारा हरा भरा होना शुरू कर देती है। तो आ, बहुत सुंदर प्लांट है ये और आपको जरूर मिल जाएगा नर्सरी में भी या कहीं और भी आप इसको देखो तो भी इसको एक कटिंग से लाके आप लगा सकते हो। तो मैं भी यहाँ से जड़ के साथ थोड़ा सा प्लांट ले लेती हूँ और आपको लगा के दिखाती हूँ। एक मेरा छोटा सा हैंगिंग का एक छोटी बास्केट सी थी, मैंने लटका रखी थी, आ, उसमें पर्सलिन portulaca की जड़ें लगी हुई थी जो कि अब उगनी थी, तो वो बंदर गिरा गए थे, वो सारा खाली हो गया। तो मुझे लगा फिर इसमें ये हैंग करने वाला प्लांट भी लगा देती हूँ और आपके साथ भी ये प्लांट डिस्कस हो जाएगा जो कि मैंने आज तक नहीं किया क्योंकि मुझे कभी मिला ही नहीं। और भगवान की दया से देखो अपने garden में अपने आप ही उग गया ये। और दो तीन जगह भी मैं और देख रही हूँ इस तरह के प्लांट उगे हुए हैं, उनको भी मैं अलग अलग करके हैंग करके लगा दूंगी।
तो ये वही क्यारी है जो मैंने साफ की थी, इसमें मैं फ्लावर वैली बनाती हूँ जिसमें, और इसकी सफाई मैंने कर दी थी। जगह जगह जो मैंने जड़ें छोड़ रखी थी पर्सलेन portulaca की, वो सारी मैंने साफ सफाई करके ठीक ठाक कर दी। और भी इसमें sadabhaar के बहुत सारे प्लांट लगे हुए हैं। और ये जो आप देख रहे हो अभी ये नेचुरली उगा है, मैंने नहीं उगाया। लेकिन दोस्तों ये प्लांट इतना सुंदर है कि इसको ना आप एक बार ये अच्छे से हैंग होके इसने आ, मतलब बढ़ना शुरू कर दिया ना, फिर आप इसको अपने मुताबिक शेप दे सकते हो। और ये इतना जल्दी बढ़ता है कि इतनी जल्दी से आपकी hanging basket को कवर कर लेगा और लटकता हुआ इतना सुंदर लगता है ये, बहुत खूबसूरत। और यही टाइम चल रहा है इसकी, इसकी ग्रोथ का टाइम तो है ही है, लेकिन इसके लगाने का भी यही टाइम है। तो आपको जहां भी दिखता है या नर्सरी से लाते हो तो इस तरीके से आप लगा लेना। तो यहाँ भाई ये खाद वाली मिट्टी यही मैं भर लूंगी इसमें hanging basket में, ये देख रहे हो आप, ये खाद वाली मिट्टी है क्यारी में, तो इसी में से मैं मिट्टी ले लूंगी। और इसमें आप देख रहे हो इतने सारे छेद हैं, करने की भी जरूरत नहीं है, नीचे तक छेद ही छेद हैं। तो अगर आप किसी और में लगा रहे हो तो आपको छेद करना जरूरी है, मैं नहीं कर रही हूँ क्योंकि इसमें पहले से ही है। और पानी एकदम से ना निकले उसके लिए मैं एक पोलोथीन इसमें बिछा लेती हूँ, जो एक्स्ट्रा होगा वो काट देंगे और लगा के आप सेंटर पॉइंट देख लें, उसमें कट मार दें ताकि पानी भी पोलोथीन में ना रुके, क्योंकि पॉलीथीन में से तो पानी निकलेगा नहीं, है ना। तो हम रोकना भी नहीं चाहते पानी को, तो एक आप कट लगा दें छोटा सा, क्योंकि garmiyon में ज़्यादा कट की भी जरूरत नहीं है, थोड़ा सा हम भी चाहते हैं रुके पानी plants को मिले। लेकिन इस प्लांट को दोस्तों इतनी कोई ज़्यादा पानी की भी जरूरत नहीं है, बहुत रफ एंड टफ प्लांट है, बहुत अच्छा प्लांट है। तो ये छेद भी मैंने कर लिया और इसी तरीके से मैं प्लांट लगा देती हूँ। और बस इसमें अब मिट्टी भर देंगे और ये अपना प्लांट लगा देंगे। तो आते हैं दोस्तों इस प्लांट के रख रखाव के ऊपर। जैसे कि आप ये भुरभुरी सी मिट्टी देख ही रहे हो, पहले से ही भुरभुरी है तो है ही खाद, इसमें ही लगा रही हूँ मैं। तो आपने अगर इस प्लांट को लगाना है तो आपने garden सॉइल लेनी है, थोड़ी सी रिवर सैंड या कोकोपीट ले लो या फिर कंपोस्ट ले लो। तो इन तीनों का मिक्सचर भी ले सकते हो या आप खाली कंपोस्ट में भी लगा सकते हो इसको। और इस प्लांट को लगाने के बाद दोस्तों थोड़े दिन आपने हल्का सा शेड में रखना है, क्योंकि इतना ज़्यादा सनलाइट पसंद करने वाला सा नहीं है ये। अब आप पूछोगे इंडोर भी रख सकते हैं इसको, भाई कुछ दिन तो देखो इंडोर चल जाएगा या आपको ना अच्छा लगेगा इंडोर में लगा के, लेकिन धीरे धीरे फिर आप देखोगे ना इसकी ग्रोथ नहीं होगी इंडोर में। इंडोर का प्लांट है भी नहीं वैसे ये, वैसे बोलने वाले बोल देते हैं इंडोर में लगा लो, लेकिन ज़्यादा दिन चलता नहीं है ये। फिर इसकी लैगी लैगी सी ब्रांचेज हो जाएंगी, ग्रोथ होगी नहीं, आपको मजा नहीं आएगा। तो outdoor अगर आपका शेडी एरिया है, outdoor कोई कवरिंग वाला एरिया आपका, तो वहां आप इसको बड़े आराम से लगा सकते हो। तो मैं भी दीवार पे plants ऐसे लटका लटका के इस तरह की जो होती हैं, मतलब कोई भी आइटम मिल जाए, इसको क्या बोलूं मैं, मेरी समझ में नहीं आ रहा, इस तरह की कोई भी लगाने वाली लटकाने वाली आइटम मिल जाए तो मैं इस तरीके से लगा लेती हूँ plants को। और इस तरीके से दोस्तों आप इसकी कटिंग काट काट के भी लगा सकते हो, थोड़ी थोड़ी जड़ के साथ, जैसे मैंने अभी आपको लगा के दिखाया।
तो बहुत अच्छा प्लांट है, कोई इसके बारे में इतनी कोई खास जानकारी भी नहीं है, बस आपने outdoor थोड़ा सा ऐसे एरिया में लगानी है जहाँ ज़्यादा धूप ना आती हो, मतलब ऐसा ना हो कि सारे दिन की धूप ही वहीं रहती हो, आके चली जाए वो ठीक है, या outdoor कोई कवरिंग का एरिया आपका, outdoor शेडी एरिया आपका, आ, तो वहाँ आप इसको बड़े आराम से लगा सकते हो। लेकिन प्रॉपर एकदम इंडोर रखोगे ना आप इसको तो भाई मुझे तो लगता नहीं है चल पाएगा। आ, और आप देख लेना, या आपको अंदर लगाने का शौक है अभी थोड़ी थोड़ी दिन में फिर बाहर निकालते रहो इसको, हफ्ते दस दिन में बाहर का भी कुछ वातावरण दिखाओ इसको, तो इस तरीके से आप कर लेना। तो बहुत सुंदर प्लांट है, बहुत अच्छा प्लांट है, जल्दी फैलने वाला है, क्रीपर है एक तरह से ये, लेकिन hanging basket में इसको लोग लगाते हैं हैंग करने के लिए, क्योंकि जब ये हैंग करके नीचे की तरफ लटकता है, ऊपर की तरफ नहीं लटकेगा ये, नीचे की तरफ इसकी पत्तियां बेंड होंगी, सॉरी स्टेम्स इसकी बेंड होंगी, उस पर पत्तियां इसकी, और इसको बड़े आराम से आप कटिंग के जरिए लगा सकते हो, जैसे हम पर्सलेन या portulaca लगाते हैं। तो ये मैंने देखो कील जो होता है ना नेल, उसको उसमें फिक्स करने के लिए जगह भी बना रखी है इसकी, तो मैं इसको लटका दूंगी। पानी में अभी नहीं दे रही, आप लगा रहे हो एकदम से तो थोड़ा सा पानी दे देना, मैं इसलिए नहीं दे रही फिर ये टपकता जाएगा, तो लगाने के बाद ही ना फिर मैं इसमें पानी डाल दूंगी। तो ये लग गया है अभी आपका Turtle वाइन, जहां भी आप मिल, आपको मिले लगा लेना। एक बेबी टीयर्स आते हैं, टेंगल्ड हार्ट हार्ट आते हैं इस तरीके से, तो वो भी प्लांट आप इस तरीके से लगा सकते हो। और वो यही मैं बैठी हूँ आपको दिखाती हूँ मैं प्लांट जो अपने आप से उग जाते हैं। ये देखो sadabhaar के इतने सुंदर प्लांट तैयार हो गए हैं अब यहाँ साइड वाली क्यारी में, और बहुत सारे टमाटर के भी उग रहे हैं यहाँ अपने आप से ही, मैंने नहीं उगाए, शायद बंदर बंदर बैठ के यहाँ टमाटर खा रहे होंगे, उनसे बीज गिर गए होंगे या तो। और ये देखो नेचुरली अपने आप ही टमाटर का प्लांट उग गया और इस पर इतने सारे टमाटर लग रहे हैं, मैं आपको अभी दिखाती हूँ। ये नीचे चिड़ियों का पानी भी मैंने रख रखा है, ये देखो कितने सारे टमाटर लग रहे हैं ना। बस बंदरों से बच गए तो <laughs> लग ही जाएंगे, अदरवाइज तो वही हमारे यहाँ बंदर बहुत आते हैं, वो खराब कर देते हैं ऐसे ऐसे पौधे। तो बस नेचर को बढ़ाने में इन जीव जंतुओं का हाथ भी है, और बंदर तो वही होते ही बदमाश है ना, वो तो कुछ ना कुछ दंगे करेंगे ही, लेकिन प्रकृति को बढ़ाने में दोस्तों इन छोटे छोटे जीव जंतुओं का बहुत हाथ है। जैसा कि मैं बता रही हूँ, ये जो प्लांट है अपने आप से उग है, शायद कोई चिड़िया घोंसला बना रही होगी, वो कोई इसकी सूखी डंडी ले आई होगी डंडी समझ के, क्योंकि ये इस टाइम ना ऐसी सूखी पत्तियां चुनती रहती हैं। और ये आप देख ही रहे हो मैंने सारे में ना ये अच्छी तरह से फैला दिए हैं ये प्लांट, जिनमें कि अब आगे आने वाले टाइम में फूल आएंगे पर्सलेन और portulaca में। तो ये भी देखो ग्रो होने लग गए हैं अच्छे से। सबकी मैंने इसकी गुड़ाई कर दी थी। और sadabhaar तो इतने सुंदर लगते हैं देखने में, बहुत अच्छे लगते हैं। सुबह सुबह देखो ना आप फूल खिलते हुए तो बहुत अच्छा लगता है। अब थोड़ी दिन में देखना क्यारी पूरी भर जाएगी फूलों से, बिल्कुल ऐसा लुक आएगा माउंटेन वाला।
और इस तरीके से भी आपके प्लांट लगेंगे हैंग होते हुए, जब ये नीचे की तरफ़ लटकेंगे तो आप बिल्कुल इन तरह, इस तरह के पौधों को लगाओ। आप एस्पेरेगस लगा सकते हो, बेबी सनरोज लगा सकते हो, कैलेनकोई लगा सकते हो, और ये दिखाया मैंने Turtle वाइन लगा सकते हो, टैंगल हार्ट, बेबी टीयर्स, और इस तरह के बहुत सारे प्लांट है आपके पास जो आप लगा सकते हो hanging basket में। तो उम्मीद है आज का प्लांट भी आपको अच्छा लगा होगा और आप ज़रूर ट्राई करोगे। तो बस और दिखाती हूँ आपको क्या क्या नया मैंने भी आज सुबह सुबह अभी देखा है। ये देखो एमराइलिस लिली के है ना बर्ड्स बनने लगी है, सरप्राइज़ लिली भी बोलते हैं इसको। मुझे अभी परसों तक तो मैं पानी दे रही थी या मुझे कुछ नहीं दिख रहा था। सरप्राइज़ इसलिए भी बोलते हैं कि जब एकदम से इसकी बर्ड निकलती है ना, आप सरप्राइज़ हो जाते हो कि अरे ये कहाँ से निकली। तो शायद इसलिए भी इसका नाम होगा, मैं अपनी तरफ़ से सोच के बता रही हूँ, वैसे मुझे पक्का नहीं पता। <laughs> तो ये देखो सब पे बर्ड्स आ गई हैं इनमें, और देखो कितने सुंदर लग रहे हैं। उसको फूल भी इतने बड़े बड़े साइज़ का खिलता है एंड बड़ा बड़ा सा, और देखने में भी इतना सुंदर लगता है। तो इसके भी बल्ब आप लगा सकते हो, कहीं लग रहे हो तो आप निकाल के ला सकते हो। ये देखो है ना, सब पे बन गई है। ये देखो बहुत सारी बर्ड्स बनने लग रही हैं, है ना। और दिखाती हूँ आपको, मैंने भी ये प्लांट देखा है तो मुझे लग नहीं रहा था कि ये निकलेगा नहीं निकलेगा, लेकिन ये लीलियम के प्लांट है। और ये देखो इसमें से भी ये प्लांट निकल आया है। मैंने यहाँ कई सारे पौधे इकट्ठे लगाए थे, बल्ब लगाए थे जब, इसमें लीलियम का बल्ब भी लगा दिया था, सुदर्शन का लगाया था, रोहियो का भी लगाया था। उस टाइम ये तो इतने ग्रो नहीं कर रहे थे, बस रोहियो का ही था जो एक हेयर से वाली लुक दे देता बुद्धा जी को। और अभी सारे के सारे निकलने लग गए ना, अब देखो कितना अच्छा लग रहा है, अभी थोड़े दिन में सारा भर जाएगा। और ये देखो है ना, दिख रहा है आपको ये वाला लीलियम का प्लांट है ना, मैंने भी अभी देखा है ये, अब आपके लिए वीडियो बना रही थी जब, तो है ना यकीन हो गया भाई वो बल्ब खराब नहीं हुआ, उग गया। तो बस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। उम्मीद है आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, लगाने का तरीका पता लग गया होगा। और इसी तरीके से दोस्तों आप भी हैंग कर करके, ऐसा नहीं है कि आप नीचे ज़मीन में प्लांट लगाओ, दीवारों पे भी आप हैंग कर करके plants लगा सकते हो। तो बस थैंक यू वेरी मच.